हालो इस्टुडेंट्स गुद मॉर्निंग मैं रिमा सिर्वास्तो और आज आप लोग मुझे पढ़ेंगे चेप्टर 12 जिसका नाम है तोते का संदेश तो क्लास थार्ड चलिए इस कहानी में क्या है ये हम लोग जानती है निकाल दीजिए आप लोग और चेप्टर 12 पढ़े यह तो इस कहानी में एक जैसा कि नाम सी मालूम हो रहा है हूँ तोते का संदेश के बारे में बताया गया है इस कहानी का सुबधात हो थोलता है कि जो कि onun भारत ब्यापार करने के लिए आने वाला होता है तो वह अपने घर के सभस्य उसी बोलता है कि मैं भारत जा रहा हूं ब्यापार के लिए और यदि तुम्हें वहां की कुछ चीजे मंगवानी हो जो मस्वूर चीजे हैं जो कि तुम लोग को पसंद हो तो बता दू मैं लेते हैं अंगर सभी लोगों ने पने पसंद की चीजे किसी के बताए किसे ने हीरो काः कि किसे में दोकी माला वाता है किसी में सुतिरेश में कपड़े इस सौधारत के घर में एक भारती तोता रहता है जो कि सोने के पजरे में बंद रहता है तो सौधागर को थोड़ा मजाग समझ में आता है और ऐसे ही मजाग में तोटे से पूछ बढ़ता है हे तोटेला मैं तुम्हारे देश जा रहा हूँ तुम्हे कोई चीज मंगवानी हो तो कहो तोटा कहता नहीं मुझे कोई चीज नहीं मंगवानी है लेकिन यदि वहाँ पे तोटे पक्षी आप तो मज़राएं तो मेरा एक संदेश उन से कह दीजेगा सौधागर कहा ठीक है क्या है संदेश बढ़ता तोटा कहता है उन तोटों से कहना उन पक्षियों से कहना कि हे पक्षी है तुम्हें हाँ खुले आकास में आजादी से उडान भरते है कि तुम्हारा एक भाई बुखारा नगर में सोने के पिजरे में कैद है क्या यो मुनासिब है ऐसा उस तोटे ने तुम्हारे लिए संदेश बीजा है जो कि पिजरे में बता है पहले तो वह खसने लगा सोदागर कि यह कौन सा संदेश हुआ एकिन फिर कहा मैं तुम्हारा संदेश आवसिकाद हुआ उसके बारे सोदागर भारत के लिए निकाई करता है भारत में उसका अच्छा समय दीचता है अच्छा बेपार भी करता है, बहुत सा अधान भी कमाता है और फिर वापस होने के पहले वह परिवार के सदस्यों का जो कहा गया था समाल लाने के लिए उनके बार जो कहा गया था, उन सभी वस्तिएंगी खरिदारी भी करता है रास्ते में एक जंगल पड़ता है जहां बहुत सारे तोते पक्छी होते हैं जूंडते जूंदर होते हैं तो जब उन तोतों को देखता है सौदागर तो उसे अपनी तोते का संदेख सियाद आजाता है तो वह एक तोते के जुन की तर्म मूँ करके बोलता है कि हे तोते तुम्हारे ही जैसे एक तोता हमारी घर में है उसने तुम लोगों के लिए एक संदेख भिज़़ा है उसने कहा है कि हे तोते पक्छी तुम यहां आजादी से उड़ान भरते हैं और तुम्हारा एक भ़ाई गुखारा नगर में सोने के पिजरी में कैद है क्या है यह मुनासिव है ऐसा सुनते ही उस जुन्द में एक बूरा दोता होता है जो की इस बाती सुनता है और सुनते ही वो डाली पे कापने लगता है और काप्ते काप्ते फड़ फड़ाते हुए वह आकर लुखके वो सौधागर के पैरों के पास गिर पड़ता है ऐसा देखकर सौधागर दो कदम पीछे हट जाता है और सोचने रखता है कि सायद या मेरे हाँ जो तोता है उसका मित्र या रिस्तदार हो या फिर बुहाँ तो हो सकता है उसका बाब ही हो, पिता ही हूँ सायद उसके संदेश के आगात से ही है मर गया, इसकी मिप प्र वोगया उसे भी थोड़ा कश्ट होता है नेकिन फिर व उपचर देता है वो पुखारा नगर पहुशता है अपने परिवार के सभी सदस्यों को उनकी पसंदीरा चीज़ों को लेते हैं और फिर वो पताता है कि मैंने तुम्हारा संदेश कह दिया लेकिन एक आजब घटना हूए तो क्या उनलोगों ने कोई संदेश मेरे लिए दिया बोला नहीं किसी नहीं मुख नहीं लेकिन इक अजीव घटना हुए। उस जुन्द में एक बूरा तोता था जो कि मेरा संदेश सुनते ही कापने लगा और कापते हुए फटपडा कर मेरे पैरों के पास गिर करों मर गया। यह संदेश पिजरे में कैर उस तोते में सुनते ही सेम उसी तरन नाटक किया। वो भी कापने लगा और फटपड़ाता हुए पिजरे के तल्पी धाम से उड़ा दिया। सुदागर को बहुत दुख हुआ। पुला या खुदा यह क्या हुआ। इसको भी लगता है कि इतना दुख पहुचा कि यह भी मर गया। वो उसे मुर्दा समझ कर पिजरा खोलता है और उसको निकालकर अपने घर के जहरोख़ी से फेकता है। तब तब तोता उड़ जाता है। और उड़कर जाकर डाली पर बढ़ जाता है। सौधाकर पता यह भी कमाल है। यह कैसा हो गया। फिर वो तोता समझाता है कि आपने जिसे मेरा संदेश सुनाया। वाकई मेरे पिता जी थी। और उनका यह संकेतिक संदेश था। यदि वह सब्दों में आप से कुछ कहते तो आप उसंदेश मुझे नहीं देते। इसलिए उन्होंने मरने का नाटक किया और वो उन संकेतों के मात्यम से मुझे यह संदेश दिया कि है प्यारी पित्र। यदि तुम आजाद होना चाहते हूं तो मेरे जैसे मरने का नाटक करो। सो मैंने वही नाटक किया और हजाद हो दिया। अब मैं खुले आकास में उरूंगा, पानी पिऊंगा, फलों को खाऊंगा और गुंते खामते उरते हुए अपने मात्यपिता के पास पहुंचा हूं। तो ये था इस कहानी में, तो देखे संदेश नमक कहानी में ये सारी गड़ नहीं थी। सवदागर आशर चक्कित हो जाता है और सोथ में पढ़ जाता है कि पक्छी भी अपनी बातों को इन दूसरे से इतने आसानी समझा सकते हैं। तो उमिद है ये कहानी अच्छी लगी होगी। क्लास थार्ड आप लोग असे में बस आज कतम हो गया हिंगी फर्स्ट का। अब लोग ब्याकरटी कुछ चेप्टर को पढ़ेंगे। तो थाने बातो है।